तो आज मैं yellow smokey eyes को कैसे create करते हो सब में दिखाऊंगी कि यह पर मैंने सबसे पहले स्कीर कर लिया है तो पहले मैंने sunscreen लगाया फिर toner लगाया फिर यहां पहले मैं अब एलवरे जल लगा लूँगी जिससे कि मैं मेकप करूँ तो मेरा मेकप पैची-पैची सा ना लगया और अच्छा वाला मेरा मेकप निखर करा है तो इस मेकप करने से पर स्कीन केर करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है देन इसके बाद मैं अपने आखों पर कंसीलर लगा होतो मैं यहापर एक ब्लेंडर कर लए है देखे मैं कैसे कट रही हूँ तो यहापर ब्लेंड करने के बाद मैं यह और आए साईडो पालेट से मैं यहापर निव्स पिक करूंगे दिन उसके बाद इसमेश में मिल जाते हैं यह आई सागय है ना यहाफर अच्छे से अच्छ से ब्लेंड कर लोंगे क्योंकि जितना हम ब्लेंड के हिआना इस ऑसेट को उतना ही कलर आपका मतलब खिल कराता है सो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर लगा लिया है Wat also अच्छे से ब्लेंड कर रही हूं आप लोगों को मेरी ये लुक अगर अच्छी लगेगी तो प्लीस में वीडियो को लाइक कर देना आप लोग देने हाँ पे एक मैं थोड़ा हलका ब्राउनेज कलर लेकर क्योंकि स्कोंकी आइस बनाने हैं तो मैं यहां पर थोड़ा यूज कर रही हूं आप वैसा आपके पास नहीं है तो नहीं हो पाइगा लेकिन अगर आपके पास कोई ब्रश है अगर कलर चैंज करकर भी लगाते हो ना तो आपकी जो आइसेड़ों कि आप अप्लाई करोंगे अच्छे से अप्लाई हो जाता है सो देखिए यहां पर आप लोग देख सकते हो देनिस में थोड़ा सा मतलब वो ब्लैक कलर मैंने थोड़ा लिया है ज्यादा नहीं और अपने क्रिजेयों किसे अप्लाई कर लोंगे देखिए जैसे मैं अप्लाई कर रही हूं यहां आ सोचा कि आघ मैं यल्व स्मोकी आइज मेकप लोग आप लोग के साथ में श्यार करूं जिससे की आप लोगों को अगर यल्व तो ड्रेस पहन रहे हो तो आई मेकप कैसे करोगे आप लोगों को पता चल जाएगा तो यहां पर मैंने यलो प्लाइ कर लोगे अच्छे से मिलाना है और यह मुझे मेकप मैंने कंप्लेट किया है यह आई मेकप आई मेकप यह फुल फेस मेकप जो है मैंने 45 पिनिट्स लग गए मुझे मेकप कंप्लेट करने में तो देखिए यहां पर यलो आई सेड़ो जो है वो मैंने एक आँखों पर लगा लिया है अब दूसरे लिट पर लगा लूँगे और यहां पर मैंने यलो ग्लीटर ले लिया है तो यलो ग्लीटर में लगा लूँगी अगर आपके पार से ग्लीटर ग्लू है तो पहले ग्लू अप्लाई कर ले आँखों पर दिन उसके बाद ग्लीटर अप्लाई करोगे ना तो आपके ग्लीटर जो है बहुत अच्छा लग जाएगा और फैलेगा भी नहीं तो यहां इसके जो आई-laces है वह कर सो जाते हैं जो कि फॉल्स आई-laces जब आप लगा ओगे तो आपकी जो रियल आई-laces है और जो फॉल्स वाले लेसे जो रहेंगे वह अच्छे से मिक्सप हो जाएंगे तो मैंने यहां पर देखे आई-laces भी लगा लिया है दिन इसके बाद मैं आ पर अच्छे से दिन मैंने लगा लिया है आइलाइनर भी और जो येलो कलर आइस सेड़ों मैंने अपने आंकों पर लगाया थे वही कलर करके मैं नीचे जहां पर काजल अप्लाइ करते हो वहां पर लगा लूँगी जिसे कि आपकी आइज बहुत ब्यूटिफुल दिखता है ये फुल यलोग यलोग मेकफ मैंटने में लिए अगर canovra साधी फीक लगे मैं पर लेटने वाभव कब कर लोगे जिसे कि आपके का अप्छा लोगे दिखे ब्रुट अच्य हां तो दिखे और अच्छा लगी तो दिखे और उसके बाद आपको पता चल रहा है और पहले किया था और अब फिल करने के बाद कैसा लग रहा है तो यहां पे कर लिया है आई मेकप मेरा कम्प्लीट हो गया है अब मैं फांडेशन लगाऊंगी अपने चहरे पर अच्छे सप्लाइ कर लोगी देने यहां पर एक काई च्मलीट्ट वा इसनने च्छे से लोगाँगे अगर आप अच्छे से ब्लैड करते हो तो और आपके आयते जो मेखई पर तो उसके लिए आपको स्कॉंज को पानी मेरे करना है उसका पानी को निचोड़कर देन आपको ब्लेंड करना है देन यहां पर foundation को set करने के लिए मैं आपके compact अप्लाइ करती हूं तो देखिए यह compact है मैं यही mostly use करती हूं तो देखिए यहां पर मैंने compact use कर लिया है देन उसके बाद nose cutting कर लूँगी और nose cutting करने के बाद cutting भी करूंगी और double chin जो में थोड़े बहुत दिख रहे होंगे उससे cutting कर लूँगी जो कि double chin बगरा है नहीं लेकि फिर भी मैं cut देती हूं कि अच्छा लगे मुझे बस तो अब मैं एक beauty blender के help से इसे blend भी कर लूँगी तो दिखिए मैंने यहां यहां पर blend कर लिया है और cuts आप देख सकते हो और फिर वापस से compact के help से set कर लूँगी तो मैंने यहां पर set कर लिया है और अब brush on लगा लूँगी जो कि मेरा बनाया है yellow color का आप लोग बोलोगे तो मैं बताऊंगे कि यह highlighter कैसे बनाया है मैंने तो यहां पर आप लोग देख सकते हो यह yellow highlighter है मैं इसे अपने fingers के help से ही इसे मैं apply करूंगी देन उसके बाद brush के help से मैं इसे set कर लूँगी अच्छे से कि जो कि मैं highlighter जो apply कर रही हो मेरे चिक्स पे अच्छे से apply हो जाए तो देखे मैं brush के help से इसे apply कर ले रही हूं और आप लोग मेरे chicks देख सकते हो और जब भी आप highlighter apply कर रहो ना तो smile करते हुए ही करना क्यूंकि इसे अगर आप ऐसे करते हो ना तो आपकी जो highlighter है बहुत तो अच्छे से blend हो जाता है और जो आपकी चिक्स है काफी जादा beautiful देखता है जब आप smile करते हो तो और अप देन इसके बाद मैं पर lipstick लगा रही हूं मैं lip gloss ही हलका lip gloss लगा हूंगी क्योंकि eye makeup heavy करते है ना तो हमेशा याद रखे कि lips color जो भी लगाए वह तो हलका लगा है यहां पर यहां पर मैंने यह pink color का लगा लिया है और यहां पर जो highlighter है वह मैं थोड़ा अपने lips पर अप्लाई कर लूँगे कि थोड़ा yellow effects आ जाए आप पुरा जो मेरा yellow smokey eyes और पुरा yellow जो गेटफ है आप लोगों को अच्छा लगे तो आप लोग दिखिए और बताए कमे makeup कैसा किया है अगर आप लोगों को मेरा यह makeup लोग अच्छा लग रहा होगा yellow smokey eyes तो